तो इस जन्म कुंडली को मंगवाइए, ऑर्डर करिए और अपनी समस्या का समाधान इस जन्म कुंडली के पन्नों में पाइए, चाहे वो समस्या कोई सी भी क्यों नहीं हो। तो मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन आपसे वादा करता हूं, आपकी समस्याओं का हल इस जन्म पत्री में छुपा हुआ है। पढ़िए और जानिए कि आपको आपकी परेशानियों से मुक्ति कब और कैसे मिलेगी। अभी ऑर्डर करें। दुख आया है तो सुख भी आएगा, जो गया है वो वापस भी आएगा। कोई भी चीज इस दुनिया में हमेशा हमेशा के लिए बनी नहीं रहती है। इस सृष्टि में, में शुरुआत है तो अंत भी है। तो आपके दुखों का अंत भी मई के पहले सप्ताह में शायद छुपा हुआ है। तो आइए जानते हैं मई के महीने के पहले सप्ताह में आपका कितना भला होने वाला है, कितना अच्छा होने वाला है, क्या अच्छा क्या बुरा, दोनों बातें जानेंगे। मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। हम बात करने वाले हैं मई 2023 के पहले सप्ताह की। एक तारीख से लेकर 7 तारीख की बात करेंगे। आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है इस सप्ताह में, बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से सुनेंगे तो पूरा लाभ ले पाएंगे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन के बटन को दबाना भी ना भूलें। फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। बात करते हैं अब आपकी राशि के लिए क्या छुपा है आने वाले इस सप्ताह में। मिथुन राशि के लिए अब हम बात करने वाले हैं। सप्ताह की शुरुआत का समय समाज में प्रतिष्ठा पाने के लिए अच्छा है। आप कठिन समय में लोगों की मदद आपको मिल जाएगी। जब आपका बुरा वक्त होगा तो कहीं ना कहीं से सहायता मिल जाएगी। आपकी पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। आप समाज में व्यवहार कुशल होंगे। आप अपने आसपास के लोगों के साथ प्यार से बात करेंगे। भाई बहनों का समर्थन आपको मजबूती देगा। आप स्वयं पर विश्वास रखेंगे, यानी आप अच्छा काम करेंगे। आपको विश्वास होगा कि आप जो करने वाले हैं अच्छा करने वाले हैं और सभी का सहयोग मिलेगा, घरेलू लोगों का, बाहरी लोगों का। सप्ताह का मध्य भाग संकेत दे रहा है कि आय में वृद्धि होगी। आप अपने पैतृक स्थान पर जा सकते हैं, वाहन इत्यादि पर धन खर्च कर सकते हैं। कुछ मानसिक तनाव के भी छोटे मोटे संकेत मिल रहे हैं। संभव हो तो कोई नया काम शुरू करने से बचे या थोड़ा सोच विचार के करें। सप्ताह के अंतिम समय में आपको बहुत अच्छे सलाहकार के रूप में आ, कोई सलाह मिल जाएगी या आप खुद जो काम करने जा रहे हैं उसको बहुत अच्छी तरीके से समझ लेंगे। आपके बच्चे आपके लिए अच्छी खबर ला सकते हैं। भावनात्मक संबंधों के लिए समय अच्छा है। दिल के रिश्ते और करीब होंगे। आपकी कल्पना शक्ति का मजबूत होना जारी रहेगा और नए विचारों का जन्म होगा, नए आइडियाज, क्रिएटिव आइडियाज आएंगे। एक तारीख को आपका उत्साह, सौंदर्य और शक्ति से आप लबरेज रहेंगे, एकदम बिल्कुल खुशियों से भरे हुए। आप व्यवहार कुशल होंगे, अच्छा प्रदर्शन करेंगे कार्य क्षेत्र में। दो, तीन, चार तारीख को समय थोड़ा सा ठीक नहीं है, थोड़ा सा तनाव हो सकता है, लेकिन कोई बात नहीं, आप तनाव में भी अच्छा काम करेंगे। अत्यधिक लोभ और लालच में ना फंसिएगा। कार्य में ढिलाई और आलस्य का भाव आपको पीछे ले जा सकता है। पैसों का निवेश सोच समझ कर करिएगा। भागीदारी में बड़ा विवाद हो सकता है और जिनका भी पार्टनर के साथ बिजनेस चल रहा है वहां पे थोड़ा तू तू मैं मैं हो सकती है। आर्थिक पक्ष डामाडोल हो सकता है और जीवन साथी से भी सोच विचार के बात करिएगा। पांच और छह तारीख को समय ज्ञानवर्धक रहेगा। आप इस समय में योग साधना पर भी ध्यान दे सकते हैं, मेडिटेशन या कहीं घूमने फिरने, धार्मिक यात्रा कर सकते हैं। तनावग्रस्त स्थिति से उबरने के लिए आपको अपनी सोच बदलनी होगी। धार्मिक कार्यों, ईश्वर के प्रति आस्था, भजन, मंदिर आदि में जाने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। जितना आप धार्मिक कार्यों से जुड़ेंगे उतना आपकी परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। सुख सुविधाओं पर पैसा नहीं खर्च करेंगे, पैसा बचाने की कोशिश करेंगे। सात को उत्तम, सात तारीख उत्तम संपत्तिदायक रहेगी। स्थितियां अनुकूल हैं, कार्य क्षेत्र में आपका वर्चस्व बढ़ेगा। एक अच्छा सप्ताह कहा जाएगा। छोटी छोटी दिक्कतों के साथ बड़ी बड़ी सफलताएं। आप अपने लक्ष्य को पाने के लिए विशेष परिश्रम करेंगे। कोई नया मित्र बन सकता है, पड़ोसियों से आपके संबंध सुधरेंगे, बचपन के मित्रों से बातचीत हो सकती है, नजदीकी रिश्तेदारों के घर आना जाना हो सकता है, पार्टी वार्टी का आप एंजॉय कर सकते हैं। मौज मस्ती के बहुत सारे मौके मिलने वाले हैं। वाहन संबंधी कोई खर्चा हो सकता है और पुराना वाहन है तो संभल के चलाइएगा। सेहत का भी ध्यान रखिएगा, बाहरी भोजन से बचिएगा, भोजन के वक्त का अंतराल सही रखिएगा। रात, दोपहर और रात के भोजन में वरना अपच हो सकती है। पुराने मित्रों से संपर्क बढ़ेगा, किसी से अचानक मुलाकात की खबर भी मिल सकती है। आपका दिन बहुत ही बढ़िया बीतने वाला है। समय ये सप्ताह बहुत ही बढ़िया बीतने वाला है। घर वालों का आपसी तालमेल होगा, उनका सहयोग होगा, भाई बहनों का सहयोग होगा। गुप्त रास्तों से धन की प्राप्ति होगी, कुछ नए रास्ते भी धन प्राप्ति की आप खोलेंगे। कोई प्लॉट या घर वगैरह लेने में इन्वेस्ट कर सकते हैं पैसा, लाभ का सौदा होगा। सभी क्षेत्रों में जीवन साथी का सहयोग बना रहेगा। आप, आप बच्चे पढ़ाई लिखाई ठीक करेंगे। आपकी समस्याओं का भी अंत इस समस्या इस सप्ताह में होगा। आप परिवार के मित्रों के साथ अच्छा समय बिताएंगे। किसी सामाजिक कार्यक्रम या पारिवारिक उत्सव में जाएंगे। कोई नया वाहन इत्यादि खरीदने के बारे में सोच विचार तो आपका चल ही रहा है। अगर आप कई बार हो सकता है कि आप अभी बुकिंग वुकिंग करा लें या खरीद लें। आपके संबंध माता जी से बहुत अच्छे बने रहेंगे। जमा पूंजी आपकी बढ़ेगी और बचत भी करेंगे। प्रसन्नतादायक सप्ताह बीत रहा है। बच्चों से शुभ समाचार मिल रहे हैं। बच्चों की सेहत अच्छी है, आपकी सेहत अच्छी है, बड़े बुजुर्गों की सेहत अच्छी है। आप अपना कार्य पूर्ण ईमानदारी, बुद्धिमत्ता से निष्ठापूर्वक करेंगे। सट्टेबाजी शेयर मार्केट में भी छोटा मोटा निवेश करके पैसा कमा सकते हैं। सौभाग्य का समय है। बच्चों की पढ़ाई लिखाई या उच्च शिक्षा की पढ़ाई लिखाई के लिए आप विदेश से संबंध जोड़ सकते हैं। अपनी पूरी ताकत अपने व्यवसाय में लगाएंगे। नौकरी करने वालों की उन्नति तय है।
विद्या में सफलता, नौकरी में सफलता, स्वास्थ्य अच्छा, मन में प्रसन्नता, माता पिता की सेहत अच्छी, जीवन साथी से तालमेल अच्छा, खेल कूद में आप नंबर वन, सब कुछ बढ़िया है। व्यापार में आप पैसा कमाएंगे, नए इन्वेस्टमेंट सोच समझ के करिएगा, नए व्यापार की शुरुआत सोच समझ कर करिएगा और हर तरीके से आप खुशहाल रहेंगे, आपके चेहरे पर मुस्कुराहट दिखाई पड़ेगी। अब मैं यही कहूँगा, पारिवारिक और, अ, पारिवारिक तौर पर और प्रोफेशनल तौर पर भी और पारिवारिक तौर पर भी आप सुखी रहेंगे। वैवाहिक जीवन, प्रेम संबंध भी सुखी रहेगा, यात्राएं लाभकारी रहेंगी, देश विदेश से संबंध जुड़ेगा, आंखें चार होंगी, यानी किसी से प्रेम संबंध में भी आपकी बढ़ोतरी होती हुई दिखाई पड़ रही है। तो आपके 90% ये सप्ताह शुभ है, इसमें कुछ अच्छे काम आप कर सकते हैं। कुछ नए काम सोच के करिएगा, पुराने कामों में ही बड़ा मोटा मुनाफा हो सकता है, गड़ा धन, फंसा धन, पुराना धन वापस मिल सकता है। तो हनुमान जी की उपासना करिए, 4 नंबर आपके लिए लकी है और बस हनुमान जी की पैर पकड़ लीजिए, आपका कल्याण होना तय है। घूमिए फिरिए, ऐश करिए, मंदिर वगैरह, धार्मिक यात्राएं भी होंगी, पिकनिक वगैरह भी होगा, घूमना फिरना भी होगा, धर्म भी होगा और मौज मस्ती भी होगी। बहुत ही बढ़िया समय है आपके लिए, इसको एंजॉय करें। हनुमान जी की उपासना और शिव जी की उपासना करते रहे, सुबह शाम हनुमान चालीसा पढ़ें, कतई और कोई काम करने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे अच्छे हैं तो आपको 100% बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। जन्म कुंडली में सितारे कमजोर हैं तो आप पीछे रह जाएंगे। देखिए, जीतता वही है जिसमें ताकत होती है, जीतता वही है जिसके पास सारे हथियार होते हैं। लड़ाई में आप सिर्फ खाली हाथ, आपका दिमाग कितना भी तेज हो, अगर हथियार नहीं होगा तो कोई गोली मारेगा, मर जाएगा आदमी। तो दिमाग भी चाहिए, हथियार भी चाहिए। तो ज़िंदगी एक जंग है, इसमें आपकी मेहनत भी चाहिए और कुंडली में बैठे हुए ग्रहों का साथ भी चाहिए, भाग्य का साथ भी चाहिए। तो जन्म कुंडली की जांच कराकर अपने हथियारों को, या हथियार क्या है आपके ग्रह, इनको मजबूत बनाइए। बिना मजबूत ग्रह के आप तरक्की नहीं पा पाएंगे। इस बात को जितनी जल्दी समझ लें उतना बेहतर है। तो अभी फ़ोन मिलाइए, अपनी जन्म कुंडली की जांच कराने के लिए अपॉइंटमेंट बुक कराइए। मैं आपको आश्वासन देता हूँ, महीना डेढ़ महीना में आप ज़िंदगी की वो सफलता पाएंगे जो आप पाना चाहते हैं, या उसकी शुरुआत हो जाएगी। अभी फ़ोन मिलाइए जो आप स्क्रीन पर नंबर देख रहे हैं। नमस्कार। ज्योतिष वो परम ज्ञान है जिसके माध्यम से आप अपने आज और कल को जान सकते हैं। ज्योतिष को लिखने वाले, बनाने वाले ईश्वर हैं और ईश्वर कभी भी गलती नहीं करते हैं, ये आपको भी पता है। तो अगर आपके जीवन में कुछ गलत हो रहा है, आपके जीवन में कुछ भी सही नहीं है, आप किसी भी परेशानी से परेशान हैं, वो परेशानी छोटी सी हो सकती है, वो बड़ी सी हो सकती है, तो उस समस्या का हल आपकी इस जन्म कुंडली में लिखा है।
कि इस परेशानी से कैसे आपको मुक्ति मिलेगी। तो आप भी अगर अपनी किसी भी परेशानी से मुक्ति पाना चाहते हैं, चाहे आप महिला हैं चाहे आप पुरुष हैं, तो ये जन्म कुंडली आपकी मदद कर सकती है 110%। तो इस जन्म कुंडली को मंगवाइए, ऑर्डर करिए और अपनी समस्या का समाधान इस जन्म कुंडली के पन्नों में पाइए, चाहे वो समस्या कोई सी भी क्यों नहीं हो। तो मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन आपसे वादा करता हूं, आपकी समस्याओं का हल इस जन्म पत्री में छुपा हुआ है। पढ़िए और जानिए कि आपको आपकी परेशानियों से मुक्ति कब और कैसे मिलेगी। अभी ऑर्डर करें। नमस्कार।